दो तो question है the main purpose of elections is given give people तो election कराने की आप देखते हैं कि main purpose क्या होता है जो लोगों से related हो हम देखते हैं कि लोग अपने representative को choose कर सकें ये election का एक आप देखते हैं कि objective होता है government को form किया जा सकें उसी के साथ policies बनाई जा सकें जिससे country को बहतर बनाया जा सकें इसका मतलब all of these are the purposes जब भी हम लोग election को conduct कराते हैं option B आप देखते हैं कि दोस्तों बिल्कुल सही बनता है